हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Gayatri Official में आपका। इस वीडियो में हम कुछ मेडिकल के पॉइंट्स आपके डिस्कस करेंगे। देखिए, मेडिकल लास्ट मोमेंट में होता है और वहाँ पर आपका एक नॉर्मल सा पॉइंट आपको बाहर कर दे तो ये गलती आपको नहीं करनी है। यहाँ आप देख रहे हैं ये राइट हैंड में लिटिल फिंगर है और इसमें इनको बचपन में चोट लगा है। अब उस चोट की वजह से टर्मिनल फ्लैंक थोड़ा सा जो है वो टिल्ट हो गया है। क्या इसकी वजह से कोई इशू हो सकता है? नहीं। मेडिकल गाइडलाइन में क्लियर लिखा हुआ है कि terminal flank of little finger कोई प्रॉब्लम है तो वो बिल्कुल फिट हो जाएगा। अब इसमें कोई इशू नहीं होगा यहाँ पे। अब ये देखिए थोड़ा सा टिल्ट है और कोई प्रॉब्लम नहीं है। कई बार क्रिकेट बॉल लगने की वजह से ये भी ऐसा प्रॉब्लम हो जाता है कुछ कैंडिडेट्स को, लेकिन यही यदि आपका इंडेक्स फिंगर पे होता है तो वहाँ परेशानी हो सकती है। ये देख रहे हैं आप, ये देखिए आप वेब टॉज, ये जन्मजात है, दोनों उंगलियां जो है इनकी ये जुड़ी हुई हैं। अब समय रहते ही इनको आइडिया हो गया कि मैं इसकी वजह से अनफिट हो जाऊंगा। एसएससी जीडी 2023 आने वाली जो भर्ती है उसके कैंडिडेट हैं और उन्होंने क्या अच्छा काम किया वो भी आपको दिखा देते हैं कि समय रहता है इसका सर्जरी करवा लिया। अब सर्जरी करवा के फिट हो जाएंगे। तो इन्होंने अपना चेकअप करवाया, इनका ये पॉइंट डिटेक्ट हुआ, पॉइंट डिटेक्ट हुआ। अब तक इनको नहीं जानकारी थी, लेकिन जैसे ही जानकारी हुई तो इन्होंने अपना ट्रीटमेंट के लिए ये आगे का काम शुरू कर दिया। बहुत अच्छी बात है, इस तरह की जागरूकता कैंडिडेट्स में आती है तो आपकी मेहनत जो है वो बेकार होने से बच सकती है। अब ये देखिए, defective distant vision both eye, क्या विजन है 6/12 और 6/18। अब 6/12 और 6/18 ये आईटीबीपी कांस्टेबल ट्रेड्समैन के कैंडिडेट हैं। कितना चाहिए था इनको? ये राइट हैंड से लिखते हैं तो इनको राइट I six six होना चाहिए था और लेफ्ट 6/9 तक भी चल जाता। ऐसा ही कैंडिडेट दिल्ली पुलिस का भी मेडिकल हो रहा है, वो भी सीएपीएफ ले रही है इस बार। दिल्ली पुलिस में भी सेम इसी पॉइंट में कैंडिडेट अनफिट हुए हैं कि दिल्ली पुलिस में दोनों आंखें 6/12 चाहिए। और थोड़ा सा जिसको कहते हैं कि जानकारी नहीं थी या थोड़ा मिसगाइड हो गए कि दिल्ली पुलिस में तो नॉर्मल मेडिकल होता है, डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में होता है, ऐसा ही होता है, वैसा ही होता है, तो ऐसा नहीं है। देखिए, मेडिकल चाहे दिल्ली पुलिस हो, चाहे हमारा सीएपीएफ हो, आर्म्ड फोर्सेस हो या कोई दूसरी पुलिस हो, मेडिकल आपका मेडिकल गाइडलाइन के अनुसार होगा। जो डिफेंस मिनिस्ट्री का आर्मी नेवी एयरफोर्स में लागू किया जाता है उसी को सभी फोर्सेस फॉलो करती हैं।
ये आप यहाँ पर देख रहे हैं आर्मी भर्ती कैंडिडेट हैं और एसेसरी निप्पल, कि आपके निप्पल के एक पर्टिकुलर एरिया में इस तरीके का निशान है तो ये एसेसरी निप्पल हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है। अब एसेसरी निप्पल है तो इसको सर्जरी इसकी हो जाएगी, दो स्टिच मुश्किल से होंगे और वो समय के साथ धीरे धीरे ख़त्म हो जाएंगे। और body opening surgery thirty days पुराना जो है वो फिट है। यदि आप इसको ये बता देते हैं एसेसरी निप्पल का आपने सर्जरी करवाया और मेडिकल अफसर वहाँ पर पूछते हैं कि ये क्या प्रॉब्लम था आपका, और आप ये कह देते हैं कि सर मुझे यहाँ पे एक फोड़ा हो गया था, एक सिस्ट था, उसका सर्जरी करवाया था, कब करवाया था, चार महीना पहले करवाया था। अब ऐसा तो नहीं है कि उनके पास में कोई ऐसा मैकेनिज्म है कि वो डिटेक्ट कर लें कि सर्जरी कितना पुराना है, यानी कि आपका वुंड पूरी तरीके से भर चुका है, हेल्दी वुंड है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप फिट हो जाएंगे। और body opening surgery thirty days पुराना फिट है, मेडिकल गाइडलाइन क्लियर करती है बात। तो इन सब चीज़ों का विशेष ध्यान रखना है। अब ये देखिए एसएससी जीडी कैंडिडेट हैं, तैयारी बहुत अच्छी चल रही है कि मॉक टेस्ट में बहुत अच्छा स्कोर आता है, लेकिन इसका क्या करूं, तो इसका तो अभी सर्जरी करवा लीजिए। क्या मैं एग्ज़ाम के बाद सर्जरी करवा लूँ? एग्ज़ाम के बाद भी करवा सकते हैं, लेकिन एग्ज़ाम के बाद हो सकता है कि आपको ज़्यादा समय नहीं मिले, क्योंकि अभी आने वाले जो लोकसभा चुनाव है उसको देखते हुए भर्तियां बहुत जल्द पूरी करने की प्रक्रिया चल रही है। और दिल्ली पुलिस में भी आप लोगों ने देखा कि किस तरीके से तीन दिन का फिज़िकल का टाइम मिला और उसके दो दिन बाद मेडिकल शुरू हो गए। और इस तरह के पॉइंट्स में दिल्ली पुलिस में भी कैंडिडेट अनफिट हो रहे हैं। इस बार अनफिट का तादाद जो है वो दिल्ली पुलिस में ज़्यादा है। रीज़न यही है कि मेडिकल टाइम नहीं मिला और दूसरा सीएपीएफ का जो मेडिकल गाइडलाइन है उसके अनुसार हो रहा है। विटिलिगो, अब इतना बड़ा विटिलिगो पैच है, इसके अलावा इनको बॉडी में और भी जगह विटिलिगो पैचेस हैं। देखिए ऐसी स्थिति में हम यही एडवाइस करते हैं कि आप फोर्सेस की तैयारी में अपना समय, पैसा, उम्मीदें ज़ाया ना करें। बेहतर यही होगा कि आप सिविल जॉब की तैयारी करें, क्योंकि ऐसी स्थिति में क्या होगा कि इतना बड़ा विटिलिगो पैच जो है वो आप मेकअप करवा के भी आप फिट नहीं हो सकते। हाँ, छोटे पैचेज हों तो मेकअप किया जा सकता है और उसके बाद फिट हुए हैं कैंडिडेट्स, हमारे पास भी मेकअप के लिए आते हैं, उसके बाद फिट हुए, एसएससी जीडी में हुए, सीपीओ एसआई हुए, एक से एक भर्ती में फिट हुए हैं, लेकिन वो छोटे पैचेस और वो भी ऐसा बॉडी पार्ट जो आपका यूनिफॉर्म में छुप जाए। ये देखिए टैटू रिमूव करवाया था लेकिन उसके बाद केलोइड बन गया। तो टैटू रिमूव आप करवाने जाते हैं तो ये ध्यान रखना है, विशेष ध्यान रखना है कि एक तो सर्जरी करवाते हैं तो किलोइड ना बन जाए और लेजर करवाते हैं तो कंप्लीट रिमूव होना चाहिए।
और कोशिश ये करें कि लेजर हो जाए और वो भी टाइमली हो जाए तो आपका टैटू एक सिटिंग में नहीं दो सिटिंग में हो जाएगा। हमारे पास तो छोटे टैटू एक सिटिंग में कंप्लीट हो जाते हैं। इनके ये इस तरह का टैटू जो है वो बिल्कुल एक सिटिंग में हमारे पास कंप्लीट रिमूव हो जाएगा। आपको लास्ट में नंबर बता देंगे या डिस्क्रिप्शन में भी नंबर दिया है, आप हमारे सेंटर पे यदि आप आना चाहते हैं तो बिल्कुल आपका स्वागत है। ये देखिए unhealthy tattoo removal scar, complete remove नहीं हुआ है और ऐसी स्थिति में सैल्यूटिंग हैंड पर टैटू है तो आप बाहर हो जाएंगे। तो ऐसी गलती नहीं कर बैठना है आप। ये देखिए यहाँ पर सर्जिकल स्कार आपको दिखाना चाहते हैं। इनका अपेंडिक्स का सर्जरी हुआ था और उसका स्कार है, आर्मी टेक्निकल अग्निवीर जो है उसका मेडिकल एंड फिटनेस सर्टिफिकेट है, यानी कि इनको <coughs> सॉरी रेफर किया है मिलिट्री हॉस्पिटल में। सर्जिकल स्कार एब्डोमेन राइट, तो इसमें क्या होगा ऐसी स्थिति में देखिए फिट हो जाता है। अपेंडिक्स है, हर्निया, वेरिकोसील, ये सब जो है सर्जरी का एक पर्टिकुलर टाइम है और आपके पास मेडिकल पेपर्स है तो वो आप साथ लेकर जाएं। वो ड्यूरेशन यदि पूरा हो चुका है कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। ये भी देखिए सर्जरी हुआ है, घुटने पर सर्जरी हुआ है, इनका लिगामेंट सर्जरी है कि चोट लग गया था। अब ऐसी स्थिति में क्या होगा, ऐसी स्थिति में चांसेस जो है वो जिसको कहते हैं कि अनफिट होने के चांसेस ज़्यादा हैं। यदि आपने सर्जरी के पेपर्स प्रोड्यूस कर दिए, सर्जरी किस चीज़ का हुआ था वो रूल आउट हो गया और मेडिकल अफसर एक हद तक सेटिस्फाई हो जाते हैं कि इसकी वजह से इन फ्यूचर प्रॉब्लम हो सकता है, क्योंकि आपको बहुत सारी फिजिकल एक्टिविटी आपको ट्रेनिंग के दौरान और इन सर्विस भी आपको करनी होंगी, तो ऐसी स्थिति में बाहर होना के चांसेस ज़्यादा होते हैं। तो यदि सर्जरी हुई है तो देखिए निशान तो होगा, और सर्जरी हुई है तो आपको डिक्लेरेशन फॉर्म भी फिल करवाया जाता है। कई बार ऐसा भी देखने में आया कि एक कैंडिडेट ने डिक्लेरेशन फॉर्म में गलत जानकारी दी और ट्रेनिंग के दौरान या जब ज्वाइनिंग मेडिकल होता है उस समय उनका एक पॉइंट डिटेक्ट हो गया और उसके बाद उनको बाहर कर दिया गया, और उसके बाद जब वो हाई कोर्ट करते हैं उस स्थिति में वो हाई कोर्ट में भी उनकी रिट पिटीशन इस आधार पर खारिज हो गई कि इन्होंने डिक्लेरेशन फॉर्म में गलत जानकारी दी थी। Due to right lower limb varicose veins. Lower limb varicose veins, अब वेरिकोज वेंस क्या है? क्या सभी दिखने वाली नसें वेरिकोज नहीं होती? वेरिकोज वेन के बारे में मेडिकल गाइडलाइन क्या कहती है वो भी आपको दिखाते हैं। वेट के बारे में आप लोगों के बहुत सारे प्रश्न होते हैं कि अभी हम बात करें सी पी ओ एस I की 170 मिनिमम हाइट है और यदि आप 18 से 22 साल हैं तो बावन से चौंसठ किलो आपका वजन होना चाहिए। फिर 23 से 27 यदि आप हैं तो चौवन से छियासठ होना चाहिए। मैक्सिमम कैंडिडेट्स किसमें इस एज ग्रुप में आते हैं। अब चौवन से छियासठ, छियासठ में आप पाँच और प्लस कर दीजिए, यानी कि इकहत्तर से ऊपर यदि आपका आधा किलो भी ज़्यादा हुआ तो आप अनफिट हो जाएंगे, और छियासठ से भी यदि आपका ज़्यादा हुआ तो आपको री मेडिकल निश्चित रूप से मिलेगा। वो पाँच किलो प्लस माइनस जो है वो बीएमआई कैलकुलेट जो किया जाता है उसमें पच्चीस के जी बी एम, पच्चीस होना चाहिए बीएमआई, तो वो पाँच के जी प्लस माइनस भी कई बार करके कर दिया जाता है। पिछला एसएससी जीडी से हम देख रहे हैं कि सीएपीएफ में वेट चार्ट फिर प्लस माइनस फाइव के जी करके फिट अनफिट किया जाता है। तो आप कोशिश करें कि आपका वेट इस चार्ट के अकॉर्डिंग हो। कम है तो आप एक दो किलो तो पानी पी के भी पूरा कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा है तो उसको तो रनिंग करके डाइट कंट्रोल करके पूरा करना होगा। स्ट्रेच मार्क्स बहुत सारे कैंडिडेट्स को होता है, क्या इसकी वजह से कोई पॉइंट बन सकता है? नहीं, इसकी वजह से कोई पॉइंट नहीं बनता है, ये बिल्कुल फिट है। ये देखिए आप कि क्या ये वेरिकोज है? नहीं, ये देखने में आपको जैसा कि हमारे स्पेशलिस्ट जो हैं उन्होंने बताया कि इस तरह का जो वेन होता है वो जनरली वेरिकोज नहीं होता है। अब वेरिकोज है या नहीं है ये छू के या हाथ लगा के ऐसी स्थिति में तो नहीं बताया जा सकता। जो वेरिकोज होता है वो कॉइल जैसा वेन होता है, इस तरीके से ज़्यादा उभरी हुई होती हैं। तो वेरिकोज के लिए colour Doppler test, colour Doppler test आप खुद से करवा के आप सर्जन से आप कंसल्ट करें, वो कलर डॉपलर करवा के देखेंगे कि वेरिकोज है तो वेरिकोज का क्या ट्रीटमेंट क्या हो सकता है। वेरिकोज के बारे में मेडिकल गाइडलाइन क्लियर करती है आपको, देखिए यहाँ दिखा दें, general grounds for rejection hundred pages का मेडिकल गाइडलाइन है, सेवन पेज सेवन एट पर आप आ जाइए, एट पर पैरा सिक्स का जो सब पैरा ट्वेंटी नाइन है उसमें क्लियर कट लिखा हुआ है कि varicose veins, the diagnosis of varicose vein should be made on the basis of dilation and tortuosity of veins and after confirmation of incompetency of saphenofemoral junction, saphenopopliteal junction of perforators by relevant clinical test. Clinical test बताया आपको डॉपलर टेस्ट के बारे में। Only prominence of veins should not be criteria for rejection. Prominency of veins यानी आपकी वेंस दिखाई देती हैं तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो वेरिकोज हैं। वेन दिखाई देती है तो आप अनफिट हो जाएंगे, ऐसा आपको कतई नहीं सोचना है। Cases of varicose veins even if operated, अब कई बार ऐसी स्थिति होती है कि आप लोग सिविल हॉस्पिटल में जाते हैं, वेरिकोज वेन है, आपको डॉक्टर एडवाइस कर देते हैं कि सर्जरी करके इसको निकाल देंगे, अब सर्जरी का निशान आपका रह गया या आपने एक्सेप्ट कर लिया कि मैंने वेरिकोज वेन का सर्जरी करवाया था तो भी आप अनफिट हो जाएंगे। Are not to be accepted because basic defect remains unchanged. Note, in case of rejection, recruitment medical officer with will fully justify in writing below cause of rejection in recruitment form, otherwise he will be held responsible. अब आप देख रहे हैं कि आपको भर्ती किया जा रहा है तो फोर्स की तरफ से बेस्ट चुनने की कोशिश की जाएगी कि कोई ऐसा डिफेक्ट नहीं हो कि जो आपका डे टू डे लाइफ में, मिलिट्री ड्यूटी में, मिलिट्री ट्रेनिंग में बाधा पैदा कर सके, या इन फ्यूचर, अब इन फ्यूचर का तो देखिए पता नहीं चलता है, लेकिन मेडिकल अफसर का सेटिस्फेक्शन इस हद तक, ये कई बार ऐसा भी हुआ कि कैंडिडेट ट्रेनिंग के दौरान दौड़ता हुआ गिर पड़ा और हार्ट अटैक से डेथ हो गई। उस स्थिति में मेडिकल अफसर, जो रिक्रूटिंग मेडिकल अफसर है, उनसे भी जवाब मांग लिया जाता है। जो इंक्वायरी होती है उसमें उनके पेपर्स देखे जाते हैं, सारे डायग्नोसिस जो हुए थे वो सब सामने लाए जाते हैं। तो कहीं ना कहीं मेडिकल अफसर से कोई गलती तो नहीं हो गई थी, और यही वजह है कि आप लोग जो कहते हैं कि मेडिकल हार्ड होता है, मेडिकल हार्ड या नॉर्मल नहीं होता, हार्ड या नॉर्मल होता है आपका पॉइंट, उस पॉइंट के बारे में क्या लिखा हुआ है मेडिकल गाइडलाइन में। तो हमारे सी पी यू एस आई के जो कैंडिडेट हैं उनको देखिए मेडिकल गाइडलाइन ज़रूर पढ़ना चाहिए, एस एस सी वालों को भी पढ़ना चाहिए, लेकिन आपको नहीं पढ़ना है उसको कि इतना समय आपके पास नहीं है, नहीं देना चाहते, तो कुछ बेसिक पॉइंट्स जो हैं वो तो आपको ज़रूर देखने चाहिए। जैसे कि पैरा सेवन पेज नंबर सिक्स पे जनरल ग्राउंड्स फॉर रिजेक्शन है, वो आपको जानकारी होनी चाहिए। वैसा कोई पॉइंट आपका तो नहीं है। अब टॉन्सिलाइटिस जैसा पॉइंट जो है उसमें भी कैंडिडेट्स अनफिट हो जाते हैं। Low standard vision, squint, otitis media, deafness, आप बहुत सारे पॉइंट, स्टैमरिंग, हकलाहट, हकलाहट के बारे में पूरा डिटेल में भी बताया गया है कि चार पांच सेंटेंस के बाद यदि हकलाहट होता है तो आप फिट हो जाएंगे। एबनॉर्मल गेट, कि वो क्या होता है। तो अब कई बार क्या होता है कि आपको जब पॉइंट मिल जाता है उसके बाद आप सर्च करते हैं या हमारे पास मैसेज करते हैं। रोज़ हमारे पास बहुत सारे मैसेजेस इस तरीके के आते हैं और सबको रिप्लाई करने की कोशिश करते हैं। आपका भी यदि कोई पॉइंट है, कुछ आप जानना चाहते हैं, हमारे साथ शेयर करना चाहते हैं, तो आप भी व्हाट्सअप नंबर आपके साथ शेयर करते हैं, उस पर आप बिल्कुल आप मैसेज कर सकते हैं। ये व्हाट्सअप नंबर है।
और यदि हमारे पास आप complete pre medical checkup के लिए आना चाहते हैं तो उसके लिए डिस्क्रिप्शन में नंबर दिया हुआ है, उस नंबर पर आप अपॉइंटमेंट लेकर प्री मेडिकल चेकअप के लिए ज़रूर आएँ। अब देखिए दोस्तों, अब आप चाहते हैं कि आप फिट हों और नॉर्मल पॉइंट में परेशानी ना आए, जैसा कि अभी दिल्ली पुलिस में आ रही है, कैंडिडेट्स को टाइम नहीं मिला। अब टाइम नहीं मिला ये तो फोर्स की तरफ से कोई कमी नहीं है कि फोर्स की तरफ से तो यह है कि जल्द से जल्द भर्ती पूरी की जाए। अब आप जब तैयारी शुरू करते हैं उस समय भी आपको पता होना चाहिए कि मेरा बॉडी में कोई ऐसा पॉइंट तो नहीं है, और बॉडी में पॉइंट है तो आप टाइमली उसका ट्रीटमेंट ले लें, टाइमली एक्सरसाइज कर लें, उसको किस तरीके से आपको प्रेजेंट करना है वो सब चीज़ें आपको जानकारी होनी चाहिए। और नहीं आपको जानकारी है तो जानकारी कैसे होगी? जानकारी का तो एक ही रास्ता है, या तो आप एक मेडिकल दें और उसमें आप अनफिट हो जाएं तो उससे आपको पता चलेगा, जैसा अभी दिल्ली पुलिस में कैंडिडेट्स के साथ हो रहा है, या आप अपना पहले से प्री मेडिकल चेकअप करवाएं। तो बने रहिए दोस्तों चैनल के साथ, कल फिर आपसे इसी समय मुलाकात होगी। जय हिंद।